डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल DJ Sir पर। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें हम लोग बात करने वाले हैं नागरिक शास्त्र के बारे में। तो नागरिक शास्त्र के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट अति लघु उत्तरी प्रश्न हैं उन पर यह श्रृंखला चल रही है। मैंने पांच प्रश्नों का एक अलग से वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर उसका लिंक भी देख सकते हैं। मैंने उस पांच प्रश्नों की श्रृंखला का वीडियो बनाया, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए आगे के जो पाँच प्रश्न थे उनके बारे में हम लोग डिस्कशन करते हैं। इसमें जो आपको दिया गया था पिछली श्रृंखला में प्रश्नों की आज श्रृंखला दिया गया था मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो उन प्रश्नों के आंसर के साथ यहाँ पर पीडीएफ दिए जा रहे हैं। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में आए हुए प्रश्न हैं और आने वाले आपके एग्जाम के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से प्रश्न आपके मिलेंगे ज़रूर, देख लीजिएगा। जब आपका बोर्ड एग्जामिनेशन हो जाएगा या प्री बोर्ड एग्जामिनेशन, आपको ज़रूर मिलेगा ये प्रश्न। तो हम लोग बढ़ते हैं प्रश्नों की श्रृंखला में, देखिएगा पूरी और वीडियो में अंत तक बने रहेगा, क्योंकि एक जो प्रश्न है एक से बढ़कर एक प्रश्न है। तो पहला हम लोग का प्रश्न है, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म क्या है। देखिए नाम हम लोग ज़्यादा ऐसे सुने नहीं है, लेकिन ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म क्या है, तो आइए इसके उत्तर को जान लेते हैं हम लोग। इराक के खिलाफ 16 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को अमेरिका ने ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म स्टॉर्म की शुरुआत की थी। तो ये इराक के खिलाफ चलाया गया था और अमेरिका के द्वारा चलाया गया था। अगस्त उन्नीस सौ नब्बे में इराक ने जब कुवैत पर हमला बोल दिया, तब अमेरिका ने अड़तीस देशों के साथ मिलकर इराक के खिलाफ इस ऑपरेशन की शुरुआत की। सन उन्नीस सौ नब्बे से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच इराक और अमेरिकी गठबंधन देशों के बीच लड़ी गई इस जंग को गल्फ वार या इसे खाड़ी युद्ध के नाम से भी जानते हैं। तो ये गल्फ वार के नाम से जाना जाता है, जिसका नाम जो रखा गया था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। तो ये क्या था, इराक के विरुद्ध किया गया था, अमेरिका का एक युद्ध था, जो कि जब इराक ने अटैक किया था कुवैत के ऊपर, तो अमेरिका ने अड़तीस देशों के समर्थन के साथ ये किया था इराक के ऊपर हमला। तो यही देखिए उसी का नाम दिया था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और देख रहे हैं कि आप कोरोना काल में खाड़ी देश जो था वो चर्चा का विषय बना हुआ था, इसलिए प्रश्न जो है आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो पहले प्रश्न का आप इतना अगर आंसर लिखते हैं तो आपके लिए पर्याप्त होगा। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में बढ़ते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा हम लोग का प्रश्न है, नक्सलवादी आंदोलन किस स्थान से शुरू हुआ? वर्तमान में भारत के कितने राज्य नक्सलवाद से प्रभावित हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देख रहे हैं नक्सलवादी अटैक हमेशा नियमित रूप से होता रहता है। जैसे छत्तीसगढ़ राज्य हो गया, आपके झारखंड राज्य हो गया, तो इन सभी जगहों पर आपको नियमित रूप से ये हुआ कि नक्सलवादियों ने, नक्सलवादी लोगों ने इनको उड़ा दिया, वैन जा रही थी आर्मी की, सेना की जा रही थी, ये जा रही थी, बटालियन की जा रही थी, उनको उन्होंने डायरेक्ट उड़ा दिया। तो ये हमेशा नियमित रूप से हम लोग सुनते आए हैं। तो ये नक्सलवादी आंदोलन देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किस स्थान से शुरू हुआ और वर्तमान में भारत में कितने राज्य नक्सलवाद से प्रभावित हैं। तो चलिए आइए देखते हैं इसके आंसर को। अगर बात करें हम लोग नक्सलवाद का, तो नक्सलवाद शब्द की उत्पत्ति पश्चिम बंगाल के नक्सलबाड़ी गांव से हुई थी। तो नक्सलवाद शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी? पश्चिम बंगाल एक राज्य है, वहाँ से हुआ था, नक्सलबाड़ी गांव से, वहीं पर से यह उत्पत्ति हुआ है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता जो थे, जिनका नाम था चारू माजुमदार और कानू सान्याल ने उन्नीस सौ सड़सठ में सत्ता के खिलाफ एक सशस्त्र आंदोलन शुरू किया।
माजुमदार चीन के कम्युनिस्ट नेता माओत्से तुंग के बड़े प्रशंसक थे। तो ये माजुमदार जो थे भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के ये नेता, तो ये कम्युनिस्ट नेता माओत्से तुंग के बड़े प्रशंसक थे और उन्हीं की विचारधाराओं को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़े थे। वर्तमान में भारत में अगर बात किया जाए तो 11 राज्य जो हैं वो नक्सलवाद से प्रभावित हैं। और बात किया जाए 11 राज्यों के 90 जिले, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा, वर्तमान में भारत के 11 राज्यों के 90 जिले वामपंथी उग्रवादी, जिसे हम लोग नक्सलवाद भी कहते हैं, नक्सलाइट कहते हैं, जो नक्सलवाद से प्रभावित है। तो इस तरीके से देखिए, एक तो इतनी बड़ी समस्या हम लोग के पास आतंकवाद की खुद ही थी, अब उस आतंकवाद के साथ साथ आपको नक्सलवाद ही मिल गया बोनस में, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगा। और इस समय ये बहुत ही ज़्यादा देश को प्रभावित कर रहे हैं अंदर से, जबकि नक्सलाइट आतंकवादी को हम लोग देखते हैं तो वो हमारे ज़्यादातर बॉर्डर्स के थ्रू हैं, वो ऐसे हम लोग के एंट्री। लेकिन नक्सलाइट क्या होती है, देश के अंदर की बात है, ये देश के अंदर ये उत्पन्न हो जा रहे हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा घातक है। तो दूसरे प्रश्न में अगर इतना प्रश्न का उत्तर आप लिखते हैं तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। देखिए अति लघु में भी आपसे यह पूछ सकता है और लघु उत्तरी में भी आपसे यह प्रश्न पूछ सकता है। बढ़ते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा हम लोग का प्रश्न है, हरित क्रांति क्या है। मैंने अपने दूसरे वीडियो में भी इसके बारे में पूरा डिटेल में बात किया हुआ था और इसका सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव क्या है, मैंने इनके बारे में भी बात कर चुके हैं। लेकिन मैं इसके बारे में और भी आपको बताऊंगा क्योंकि हरित क्रांति एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपके लघु, अति लघु और या तो दीर्घ उत्तरी में भी यह प्रश्न शामिल होने का दमखम रखता है। तो आइए देखते हैं हम लोग की हरित क्रांति क्या है। इसके उत्तर में अगर हम लोग बात करें तो हरित क्रांति का आशय कृषि उत्पादन में वृद्धि से है। तो ये तो जानते हैं आप सभी लोग। तो कृषि उत्पादन में वृद्धि से संबंधित जो, जो क्रांति चलाई गई थी उसे को हम लोग हरित क्रांति कहते हैं। जो अधिक उपज देने वाले बीजों, रासायनिक उर्वरक व नई तकनीक के प्रयोग के परिणाम स्वरूप हुई है। इस क्रांति के फलस्वरूप फसलों की उत्पादकता में काफ़ी वृद्धि हुई है। अगर देखा जाए तो फसलों की उत्पादकता में ये बहुत ही ज़्यादा इस तकनीक का प्रयोग करके बहुत ही ज़्यादा वृद्धि लाई गई थी और सबसे ज़्यादा जो लाभ मिला था ये गेहूं की फसल को मिला हुआ था। और पंजाब हो गए, हरियाणा हो गए और आपके उत्तर प्रदेश हो गए, सबसे ज़्यादा लाभान्वित हुए थे इस क्रांति से। तो ये भी पूछ देता है कि हरित क्रांति से किस राज्य, किन राज्यों को लाभ मिला अति लघु में, तो आप वहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश जो था, ये सभी जो राज्य हैं मुख्य रूप से सबसे ज़्यादा लाभान्वित हुए थे हरित क्रांति से। तो हरित क्रांति क्या है अगर इसके बारे में अगर आपसे पूछता है तो यदि आप आंसर इतना आंसर लिखते हैं तो वो आपके लिए बहुत ही पर्याप्त होगा। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला बढ़ते हैं हम लोग चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न देखिए आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन क्या है। देखिए इसमें कई पार्ट इसके हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हो गया, सचिवालय हो गया, संयुक्त राष्ट्र संघ हो गया, सुरक्षा परिषद हो गया। तो इसमें बहुत से इसके भाग हैं, छह भागों के रूप में हम लोग मुख्य रूप से अध्ययन करते हैं इसका और वहाँ से प्रश्न आपके बनते हैं। और ये इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है कि यहाँ से प्रश्न आपका एग्जाम में आना एकदम स्वाभाविक रूप से निश्चित है। तो चौथा हम लोग का प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन क्या है। तो इसके उत्तर के बारे में अगर बात की जाए तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन सं, उन संस्थाओं कहते हैं जिसके सदस्य कार्य क्षेत्र तथा उपस्थिति वैश्विक स्तर पर होती है। तो याद रखिएगा कि यह इस प्रकार का ऐसा संगठन है जिसमें कि जिस जो इसके सदस्य होते हैं और इसके कार्य क्षेत्र जो होते हैं तथा जो इसमें उपस्थिति होती है लोगों की, वो वैश्विक स्तर पर होती है, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर बनाया गया जो संगठन होता है उसे ही हम लोग कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन कहलाता है। अगर हम लोग बात करें उदाहरण में देखें, अगर देखा जाए तो जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ हो गया, देखिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है यह। जैसे यूनेस्को की बात करते हैं हम लोग, ये आपका हो गया अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो गया। जैसे हम लोग बात करते हैं डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं तो वेल्थ वेल्थ हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जैसे होता है यहाँ पर आपका, तो ये भी आपका हो गया अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो गया जो कि स्वास्थ्य पर ध्यान देते हैं लोग। अगर बात करें हम लोग दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, जैसे जिसे हम लोग सार्क कहते हैं, आसियान की बात हो गई, तो ये सभी जो है वो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसमें किसी पार्टिकुलर एक देश की भूमिका नहीं, इसमें कई राष्ट्रों की भूमिका से होते हैं और कई जगहों से व्यक्ति चुनकर जो उसके सदस्य होते हैं, जो उसके कार्य क्षेत्र होते हैं, और ये वैश्विक स्तर पर सभी लोगों को लाभान्वित करते हैं। तो ये अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो बनाया गया है बहुत ही इंपॉर्टेंट है पूरे वर्ल्ड के लिए। तो चौथे प्रश्न का अगर इतना आप आंसर लिखते हैं तो वो आपके लिए बहुत ही पर्याप्त होगा। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में बढ़ते हैं हम लोग पांचवें प्रश्न की ओर, और आज के इस सेशन का हमारा ये आखिरी प्रश्न भी रहेगा और इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। पांचवा प्रश्न है, साग थेरेपी क्या है? साग थेरेपी क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है यह। उत्तर में अगर बात करें हम लोग तो साग थेरेपी का शाब्दिक अर्थ क्या है? आघात पहुंचाकर उपचार करना ही साग थेरेपी कहलाता है। तो साग थेरेपी का शाब्दिक अर्थ है आघात पहुंचाकर उपचार करना, किसी को पीट कर फिर उसे क्या दवा दिलाना, तो आघात पहुंचाकर उपचार करना ही जो होता है वो साग थेरेपी के अंतर्गत आता है। बात करें अगर हम लोग और साग थेरेपी के बारे में तो सोवियत संघ के विघटन के बाद जब रूस मध्य एशिया के गणराज्य और पूर्वी यूरोप के देशों में साम्यवाद से पूंजीवाद की ओर परिवर्तन के मॉडल को साग थेरेपी कहा गया। तो मतलब साम्यवाद से पूंजीवाद की ओर जब मॉडल परिवर्तित मॉडल को ही हम लोग क्या कहते हैं, साग थेरेपी के रूप में देखते हैं। अगर बात किया जाए साग थेरेपी लाया कौन, तो यह थेरेपी, थेरेपी का मतलब ये होता है उपचार करना। यह थेरेपी विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित थी। तो ये साग थेरेपी को किसने लाया मुख्य रूप से, तो देखिए सबसे बड़ी भूमिका इसमें है विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सबसे बड़ी भूमिका है। क्योंकि ये देखिए विश्व बैंक क्या करता है, विश्व स्तर पूरे इंटरनेशनल लेवल पर जिसको, जिस देश को जितनी आवश्यकता होती है उसके अनुसार वो धन हो गया, पैसे जो होते हैं वो मुहैया कराते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भी वही चीज़ें हैं कि सभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितने लोग हैं, संपन्न देश हैं, जैसे भी लोग हैं, तो वहाँ पर एक कोष बनाया गया तो उसके थ्रू लोगों की मदद या तो देखरेख की जाती है। तो थेरेपी को मुख्य रूप से जो लॉन्च करने का काम किया गया था विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा किया गया था। तो ये रहे मोस्ट इंपॉर्टेंट पांच प्रश्न। पांच प्रश्नों की यह श्रृंखला आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और साथ ही साथ आपको कौन से सब्जेक्ट में क्या प्रॉब्लम है, उनके अति लघु, लघु उत्तरी, बहुविकल्पी या दीर्घ उत्तरी, मैं नियमित रूप से एक या दो वीडियो आपको नियमित रूप से मिलता रहेगा और आप अच्छे से अपनी तैयारी कर जाएंगे। अब जब तक आपका एग्जाम होगा, देखिए अब आपके टाइम टेबल के भी बातें हो रही हैं कि वो नज़दीक है, डेट आने वाली है, तो इसलिए अपनी तैयारी को आप नियमित रूप से जारी रखें। और जिसके विद्यालय में भी प्री बोर्ड की एग्जामिनेशन चालू होना है तो ये सभी प्रश्न जो हैं प्री बोर्ड में भी आपको देखने को मिलेंगे।
और आप जान रहे हैं कि प्री बोर्ड का भी एग्जाम आपके लिए हल्के में नहीं लेना है उसको, क्योंकि पिछली बार जो था प्री बोर्ड के बच्चों ने अच्छे से पेपर नहीं दिया और उनका रिजल्ट इधर का उधर हो गया। तो इसलिए अगर मेन एग्जाम अगर आप, आप नहीं दे पाते हो तो ये प्री बोर्ड का एग्जाम जो होगा आपका मेन एग्जाम बन जाएगा। इसलिए आप इस समय भी अपनी स्टडी को नियमित रूप से जारी रखें। और ये केवल यहीं पर आपको काम नहीं देने वाला है, ये परसेंटेज आपको आजीवन काम देगा। ये नहीं कि मेरा पचास परसेंट आ गया, पैंसठ आ गया, सत्तर आ गया, पचहत्तर आ गया। आने वाले जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे आप देख रहे हैं पर, परसेंटेज बेस्ड हो गए हैं। तो इसलिए परसेंटेज बनाने का हर हाल में प्रयास करिए। हमेशा नियमित रूप से मैं अगर यूपी बोर्ड के अगर आप छात्र हैं तो एट्टी टू एट्टी फाइव प्लस जाने का प्रयास जरूर कीजिए, क्योंकि वो ज़माना आप भूल जाइए कि पहले यूपी बोर्ड में था कि किसी का साठ परसेंट आ गया, पचपन परसेंट आ गया तो बड़ा उसका कद्र होता था, लेकिन अब ऐसी चीज़ें नहीं है। अब यूपी बोर्ड को भी C B S E board, I C S E board के समतुल्य रखा जाता है, क्योंकि नंबर भी कुछ वैसे ही प्रकार से इसमें भी अब प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो नियमित रूप से ऐसे ही बने रहिए और साथ ही साथ आप हमारे भी मोटिवेटर के रूप में काम करते हैं, तो इसलिए आपका यह फ़र्ज़ बनता है कि वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और हाँ, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लें ताकि चैनल से मिलने वाले जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो हैं आप तक नियमित रूप से मिलती रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और नियमित रूप से अपनी तैयारी को जारी रखिए।